हेलो स्टूडेंट, जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा था, जो आपसे रिलेटेड कोई भी अपडेट हो या फिर आप सभी स्टूडेंट की कोई भी प्रॉब्लम जिसका सोल्यूशन अगर आप लोगों को आपके एफर्ट से नहीं पता चलता है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा Telegram group का लिंक और साथ साथ पर्सनल व्हाट्सअप नंबर भी डला है, जहां आप सभी स्टूडेंट अपनी सारी प्रॉब्लम, या वो आपके एडमिशन से रिलेटेड हो, आपके कॉलेज के अलॉटमेंट से रिलेटेड हो, आपके सेमेस्टर एग्जाम से रिलेटेड हो, या कोई और भी प्रॉब्लम आप सभी स्टूडेंट तक आती है तो आप सभी स्टूडेंट से मेरा पर्सनली रिक्वेस्ट है आप मेरे से शेयर करें और उससे रिलेटेड जो भी जेन्युइन सोल्यूशन होगा, जैसा अभी तक मैं रखता आया हूँ, आगे भी आप सभी स्टूडेंट तक पहुँचाने की हंड्रेड परसेंट कोशिश करूँगा। और अभी की जो वीडियो है, जैसे कि पिछले मैं तीन चार दिनों से देख रहा था, खासकर मैंने यूट्यूब के कई सारे कमेंट भी देखे, मेरे पास व्हाट्सअप पे भी कॉल आ रहे थे, जो भी आपके क्वेश्चन मेरे पास आए हैं पिछले तीन चार दिनों में, उस सबसे रिलेटेड मैंने वीडियो लाया है। तो आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है, पहले तो आप इसे कंप्लीटली देखें और साथ साथ नेक्स्ट सभी वीडियो के लिए अगर आप लोग Civil World चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को स्पेशली सब्सक्राइब कर ले ताकि सारे रियल अपडेट आपको टाइम से पहले मिलता रहे। तो मेरे पास जो क्वेश्चन आए, जैसे कि बेटा College Classes डेट को लेके, College Classes Timing को लेके, टोटल लेक्चर पर डे को लेके, या फिर sir third semester college classes, ये आपके तीन चार क्वेश्चन है और एक एक करके मैं इन सबके रियल सोल्यूशन मैं आपको बताऊंगा। तो पहले तो मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं, जैसे कि अभी भी कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका Haryana Polytechnic में एडमिशन नहीं हुआ और अस्सी परसेंट हमारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका एडमिशन हो गया फर्स्ट काउंसलिंग में, नहीं तो सेकंड में। अब आपका ओपन काउंसलिंग चल रहा है और जो भी स्टूडेंट अभी तक एडमिशन नहीं लिए हो, ओपन काउंसलिंग में आप लोगों के पास एक तारीख तक का टाइम है। आप कॉलेज में जाके कॉलेज विजिट करके वहाँ पे ओपन काउंसलिंग का फॉर्म फिलअप करिए, फिर उसके अकॉर्डिंग आपका दो तारीख को मेरिट आएगा और पाँच तारीख को आप सभी बच्चों का जो काउंसलिंग एट अ टाइम होकर आपका एडमिशन हो जाएगा। तो सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है, जो अगर आपका अभी तक एडमिशन नहीं हुआ तो फटाफट जाके अपना ओपन काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करिए। अब रही बात सर College Classes डेट को लेके, तो है क्या, मैं आपको पहले ही क्लियरली बता दूं। देखिए गवर्नमेंट की तरफ से जैसे आपका अगर कोई जो भी बच्चे हमारे पॉलिटेक्निक में एडमिशन लिए, अगर आपसे कोई पूछे जो भाई तुम कहाँ से पॉलिटेक्निक कर रहे हो, तो बोलोगे सर मैं हरियाणा से कर रहा हूँ। अगर आपसे कोई पूछे कौन से बोर्ड से कर रहे हो, तब बोलोगे सर एच एस बी टी से, it means Haryana state board of technical education. सभी बच्चों को याद रखना है। तो according to H S B T board आप लोगों का जो कॉलेज का जो शेड्यूल जारी किया गया है वो पाँच अगस्त से। लेकिन एक कंफ्यूजन आप लोग यहाँ क्लियर कर लीजिए, जो बेटा पाँच जो अगस्त से लेके पाँच अगस्त से लेके बीस अगस्त के बीच में, उन्नीस अगस्त के बीच में आप लोगों का बेसिक ओरिएंटेशन प्रोग्राम होता है। It means जो भी कॉलेज के एच ओ डी है या जो प्रिंसिपल है या जो भी वो आपको मोटिवेट करते हैं, आप इंजीनियरिंग क्यों कर रहे हो, उसका क्या प्रॉफिट है, मतलब सारा कुछ आपको डिटेल बताएंगे। बट जो कॉलेज की क्लासेज है, जो रियल क्लासेज है, जो आपकी पढ़ाई स्टार्ट होनी है वो बीस अगस्त से होनी है। अब मैं आपको एक बात और क्लियर कर दूं, जो पाँच तारीख के बाद और बीस से पहले ये कॉलेज वालों के हाथ में है, वो जब चाहे कॉलेज स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे कि काफ़ी सारे ऐसे कॉलेज हैं जिन्होंने फर्स्ट ईयर के बच्चों को पाँच अगस्त से बुलाया, कुछ ऐसे कॉलेज हैं जिन्होंने बारह अगस्त को बुलाया, और कुछ ऐसे अभी भी कॉलेज है जो कह रहे भाई आप अट्ठारह या बीस तारीख से आना।
तो मैं पहले क्लियर कर दूं, जो आप जिस कॉलेज में आपका एडमिशन हुआ है, या मान लीजिए वो आपका कॉलेज मानेसर हो या आपका कॉलेज कोई सा भी हो, आप लेट सपोज मान के चलिए, तो जो आपका ग्रुप बना होगा, मेरे अकॉर्डिंग सभी बच्चों का ग्रुप बन गया है, अगर नहीं बना होगा तो पाँच से पहले आप लोगों का ग्रुप बन जाएगा और उसी ग्रुप में आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। अगर नहीं मिलता है तो आप एक बार कॉलेज वालों से, जो भी कॉलेज स्टाफ है उनसे आप पता कर लीजिएगा जो सर फर्स्ट ईयर की जो क्लासेज है वो कब से स्टार्ट होगी। बट अकॉर्डिंग टू रूल मैं आप लोगों को बता दूं, पाँच अगस्त से बाद वो कभी भी आपको कॉलेज में बुला सकते हैं बीस अगस्त से पहले, लेकिन बीस अगस्त से हंड्रेड परसेंट है आप लोगों को कॉलेज जाना है और सेवेंटी फाइव परसेंट अटेंडेंस कंपलसरी है आपके एग्जाम में बैठने के लिए। अगर आपका एडमिशन गवर्नमेंट या प्राइवेट किसी भी कॉलेज में होता है और अगर आपके अटेंडेंस 75 परसेंट से कम है तो आपको बोर्ड के द्वारा एग्जाम में नहीं बैठने दिया जाएगा, आपका पीसीए फॉर्म भी अप्लाई नहीं होगा, जिसके चक्कर में आप अपना एग्जाम नहीं दे पाओगे। अब आपके जो क्वेश्चन आए जैसे सर College Classes Timing को लेके, देखिए College Classes Timing को लेके और एक बात मैं आप लोगों को पहले बता देना चाह रहा हूँ बेटा, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ना WhatsApp Channel का लिंक भी दिखेगा, जहां जैसे आप लोगों के College Classes की टाइमिंग हो गई या जो भी सिलेबस है वो मैंने सारा कुछ उसमें प्रोवाइड कर रखा है। जो भी लेटेस्ट न्यूज़ आता है, जो मैं वीडियो नहीं डाल सकता, वो सारे न्यूज़ आपको वहां देखने को मिल जाएंगे। तो जिन भी स्टूडेंट को ज्वाइन होना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने नंबर डाल रखा है, अपना लिंक डाल रखा है, WhatsApp Channel link करके वहां पर ज्वाइन हो जाइएगा, ताकि सारे रियल अपडेट आपको टाइम से पहले आपको मिलता रहे। जो रियल अपडेट मैं वीडियो पे नहीं ला सकता क्योंकि टाइम के चक्कर में, तो वो आपको देखने को मिलेगा। और साथ साथ जो अपनी Civil World की जो ऑनलाइन क्लासेज है, मैं आप लोगों को बता दूं, मैंने सोच रखा है पंद्रह अगस्त से स्टार्ट करने का, लेकिन देखिए क्या होता है, तेरह चौदह या ऐसे मान लीजिए पंद्रह अगस्त से पहले मैं स्टार्ट कर दूंगा और उसका जो कंप्लीट प्रोसेस है, प्रोसेस वीडियो है, वो आपको एक, एक अगस्त को यूट्यूब पे देखने को मिल जाएगा और उसी अकॉर्डिंग आपको एडमिशन लेना है। और एक बात याद रखना, अगर मैं आपको जो टॉपिक पढ़ाऊँ, जैसे जो बच्चे हमारे फर्स्ट ईयर में है या थर्ड सेमेस्टर सिविल ब्रांच के, फर्स्ट ईयर में तो सबका सिलेबस सेम है, सभी बच्चे एडमिशन ले सकते हैं या आप किसी भी ब्रांच के हो, लेकिन जो स्टूडेंट हमारे थर्ड सेमेस्टर के, उनका सिर्फ सिविल ब्रांच की ही क्लासेज होती है। तो मैं आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगा, काफ़ी सारे बच्चों को देख रहे हैं सर सात सब्जेक्ट है, दिसंबर में हमारा पेपर है, हम कैसे करेंगे। मैं कहता हूं एचएसबीटी वालों को तुम पंद्रह सब्जेक्ट डाल दो और मेरी गारंटी रही जितना मैं आपको कहूँ उससे ज़्यादा आप करके कुछ मत जाना। अरे यार बुक छोड़ो, वो बीस बुकें डाल दे, लेकिन कंप्लीट बुक नहीं पढ़ना होता है इंजीनियरिंग में, ये बात ध्यान रखना। वही टॉपिक पढ़ के जाइए जो इंपॉर्टेंट है। काफ़ी सारे बच्चों को देख रहा हूँ मैथ में सारे क्वेश्चन लगा रहे हैं, मेरे को पीडीएफ भेजते हैं, मैं बोलता यार इतना तो लेंदी है भी नहीं जितना तुमने बना रखा है। तो इन बातों का ध्यान रखना। एक बात याद रखिएगा, जो जो मैं आपको कहूँ अगर आप उतना करके चले जाते हो तो हंड्रेड परसेंट है आपका इंटरव्यू भी क्लियर हो जाएगा और सेमेस्टर पेपर तो मजे से क्लियर होगा, उसकी आप कतई चिंता मत रखना। लेकिन सीट कम रहती है मेरे पास, तो जब भी एडमिशन स्टार्ट हो फटाफट देखो, Haryana Polytechnic में एडमिशन लेना आसान है, दस हज़ार सीटें है, लेकिन Civil World classes में अगर आपका एडमिशन हो गया तो जहां आपको पॉलिटेक्निक वाले, जब आपका ऐसे नहीं प्लेसमेंट नहीं करवाएंगे, वहाँ मैं करवाता हूँ, तो इस बात का आप लोग थोड़ा ध्यान स्पेशली तरीके से रखिएगा। अब रही बात सर College Classes Timing को लेके, तो मैं आप लोगों को एक बात क्लियर बता दूं। देखिए कॉलेज का जो एक्चुअल टाइमिंग है वो सुबह के 9 बजे से लेके शाम के 5 बजे तक है, बट मैं आपको रियली बता रहा हूँ जो 5 बजे तक किसी भी कॉलेज में क्लासेज नहीं होती। जब आप जाओगे तो आपको कुछ दिन तो बहुत, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हो आपको बहुत बताया जाएगा 5 बजे तक रेगुलर क्लासेज होगी, लेकिन वो सिर्फ चलेगा लास्ट 1 से 1.5 महीने। आपका मैक्सिमम क्लासेज 9 बजे से लेके 1 से 1.5, मतलब लंच से पहले आपका सारा कुछ खत्म हो जाना है। उसके बाद 1 से 1.5 महीने बाद आपको ऐसा लगेगा कॉलेज में बैठना मतलब वेस्टेज ऑफ टाइम है। लेकिन अगर आप मेरे से कॉलेज की टाइमिंग को लेके क्वेश्चन करो तो मैं आपको बता देना चाह रहा हूँ 1 बजे से लेके 5 बजे तक, 9 बजे से लेके 5 बजे तक का टाइमिंग है। लेकिन लंच के बाद एक डेढ़ महीने बाद आपको ना कोई लेक्चर देखने को मिलता है ना कोई क्लासेस देखने को मिलेगा। लेकिन 9 बजे 100% आपको कॉलेज में पहुंचना है किसी भी हाल में। अब नेक्स्ट अपडेट है sir total lecture per day क्या है। देखो भाई according to rule, according to guidelines मैं आपको बता दूं मिनिमम कम से कम 5 लेक्चर होने चाहिए, लेकिन 1 से 1.5 महीने तो आपको 5 लेक्चर या 8 लेक्चर भी देखने को मिलेंगे फर्स्ट ईयर में। लेकिन जैसे आप पुराने होते जाइएगा लेक्चर घटता जाता है, टीचर अटेंडेंस कम आएंगे लगाने। तो इट मीन्स क्या है, कई सारे कॉलेज है जहाँ पे रूल रेगुलेशन है, जहाँ के प्रिंसिपल थोड़ा सख्त है, लेकिन 80% ऐसे कॉलेज है जहाँ पूरे लेक्चर लगते नहीं, टीचर आएंगे बैठ जाएंगे, बस हो रहा है भाई, ऐसा ही मामला चल रहा है। मैं आपको रियली बता रहा हूँ गवर्नमेंट कॉलेज का हाल। लेकिन अगर आप रूल के अकॉर्डिंग चलिए तो मिनिमम 5 लेक्चर इन्हें लेने हैं 9 बजे से लेके सर ने बताया 5 बजे के बीच में। बट, uh, ऐसे आप मानिए 3 से 4 लेक्चर मैक्सिमम लग जाएगा आपका, उसके बाद आपको लेक्चर देखने को नहीं मिलेगा। जब आप नए नए जाइएगा तो आपको हो सकता है 1 से 1.5 महीने आपको सारे लेक्चर देखने को मिल जाए, लेकिन जैसे आप पुराने होते जाइएगा लेक्चर के जो परसेंटेज है वो आपको घटना स्टार्ट हो जा-, जाएगा। अब आपके जो क्वेश्चन आए जैसे कि sir third semester college classes को लेकर, तो जो बच्चे हमारे थर्ड सेमेस्टर में एडमिशन लिए, आप लोगों को बता देना चाह रहा हूँ, जो काफ़ी सारे हमारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने सेकंड सेमेस्टर का पेपर दिया, जो आपके साथ के हैं, वो अब थर्ड सेमेस्टर में गए। तो जब बच्चा फर्स्ट ईयर का पेपर देता है तो उनका कुछ दिन का जो है ट्रेनिंग होता है, मतलब इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग। तो वो बच्चे अभी ट्रेनिंग पे गए हैं और उनका जो ट्रेनिंग है आप ऐसे मान लीजिए 20 अगस्त से पहले कंप्लीट होगा। तो थर्ड सेमेस्टर के जो मेरे अकॉर्डिंग जो क्लासेज है वो आप ऐसे मान लीजिए 20 अगस्त से पहले स्टार्ट होने के कोई भी चांसेस नहीं है, क्योंकि लीट वाले जो हमारे स्टूडेंट है उनकी परसेंटेज कम होती है। अब मान लो 5-6 बच्चों के लिए तो वो 5 तारीख को कॉलेज खोलेंगे नहीं, जब बच्चे हमारे फर्स्ट ईयर वाले सेकंड ईयर में आएंगे तभी तो आपकी कॉलेज स्टार्ट होनी है। तो थर्ड सेमेस्टर की जो क्लासेज है मेरे अकॉर्डिंग 20 अगस्त से पहले स्टार्ट नहीं होगी। वैसे आपका जिस कॉलेज में एडमिशन हुआ है वहां आप एक बार कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा, वो आपको अच्छे तरीके से बता देंगे। लेकिन फर्स्ट ईयर की जो क्लासेज है, या आप किसी भी ब्रांच के स्टूडेंट क्यों ना हो, सर ने बता दिया 5 तारीख के बाद और 20 तारीख से पहले कभी भी वो स्टार्ट कर सकते हैं। ये कंप्लीटली डिपेंड करता है कॉलेज के ऊपर। और साथ साथ आप सभी बच्चों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा जो मन लगा के आपको 3 साल पढ़ना है और प्लेसमेंट की चिंता मत करिए, बस आपके जो कोर सब्जेक्ट है उन पर पकड़ बनाना और बाद बाकी जितना मैं आपको रास्ता दिखाता जाऊं उसके अकॉर्डिंग चलते रहिएगा। जो भी रियल अपडेट होगा मैं सभी स्टूडेंट तक रखूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप हमारे सारे स्टूडेंट के सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। Bye all of you.